ये लगभग छः सात सालों से इसकी यही स्थिति और परिस्थिति बनी हुई है। यहाँ से हमारे जनप्रतिनिधि आते जाते रहते हैं, चाहे वो विधायक जी हों, चाहे जनपद अध्यक्ष जी हों, चाहे वो जिला पंचायत अध्यक्ष जी हों।
सड़क के पुनर्निर्माण की बात कर रहे हैं, लेकिन आज तक मेरे ख्याल से दो से तीन साल हो गए ये सड़क खराब है और आज तक इसकी रिपेयरिंग नहीं हुई।
इसका कम से कम छः साल से टेंडर हो रहा है, इसमें अभी तक कार्य नहीं चालू हुआ। जनता को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। विकास हमारी रोडें अमेरिका की रोडों से अच्छी है, यहाँ की रोडों से अच्छी है, वहाँ की रोडों से अच्छी है। मामा बोलते हैं वो केवल लोगों को झूठी आश्वासन, झूठी घोषणाएं करके जनता के साथ छलावा करते हैं। या तो ये इतना बेशर्म है कि उनको कुछ भी बोलते रहिए, ये सुनेंगे ही नहीं, ये समझेंगे इनको जनता से कोई मतलब है, जनता की समस्याओं से इनसे कोई मतलब नहीं है। इन
केव नहीं बोले साहब, केव नहीं बोले।
हमारे देश के भ्रष्टाचारियों को ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आज़ाद आवाज़ों को कुचल दिया है।
लेकिन आज़ाद आवाज़ें कैद नहीं होती। यह है हिंदुस्तान की आवाज़, हिंदुस्तान में कहीं से कहीं पे हिंदुस्तान में।
वक्त मौजूद हैं हम त्योंथर विधानसभा के राजापुर ग्राम पंचायत में। राजापुर ग्राम पंचायत की ये जो पुल है, इस पुल से जुड़ी सड़क है जो राजापुर से पचामा तक जाती है और इस सड़क को लेके काफ़ी वक्त तक, काफ़ी वक्त से लोग कंप्लेन करते आ रहे हैं, इस ख़राब सड़क के पुनर्निर्माण की बात कर रहे हैं, लेकिन आज तक मेरे ख्याल से दो से तीन साल हो गए ये सड़क ख़राब है और आज तक इसकी रिपेयरिंग नहीं हुई। इसके साथ ही त्योंथर में अन्य कई जो सरकारी योजनाएं चल रही हैं उनका क्रियान्वयन सही तरीके से नहीं हो रहा है। इसी सिलसिले में हमें राजापुर ग्राम पंचायत के एक युवा मिले हैं जो जागरूक भी हैं और इन्होंने काफ़ी जानकारी भी दी हमको और कई गवर्नमेंट स्कीम्स हैं जि जिनका ये जिनके बारे में इनको गहराई से पता है कि धरातल में वो स्कीम्स कैसी चल रही हैं। तो अब हम इन्हीं से जानेंगे इस क्षेत्र की समस्या क्या है और उस समस्या के समाधान के बारे में भी चर्चा करेंगे कि उसका क्या रास्ता है। तो आपका स्वागत है the khabardar news में।
जी भैया नमस्ते, मैं ब्रजेश्वर तिवारी ग्राम पंचायत राजापुर से हूँ। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो राजापुर से पुल से और पचामा तक का मार्ग है, ये लगभग छः सात सालों से इसकी यही स्थिति और परिस्थिति बनी हुई है। यहाँ से हमारे जनप्रतिनिधि आते जाते रहते हैं, चाहे वो विधायक जी हों, चाहे जनपद अध्यक्ष जी हों, चाहे वो जिला पंचायत अध्यक्ष जी हों।
हर प्रतिनिधि यहाँ से, हर एक सक्षम अधिकारी यहाँ से डेली निकलते हैं, पर उनको यह देखकर शर्म नहीं आती कि यहाँ पे आए दिन घटनाएं और दुर्घटनाएं होती रहती हैं। यहाँ पे ये गांव सुरक्षा की बात करते हैं, कम से कम दस गांवें मर चुकी हैं केवल एक्सीडेंट की वजह से।
क्या वजह है कि यहाँ एक्सीडेंट बहुत होता है?
भैया इनका जो निर्माण की संरचना जो इनके द्वारा की गई है, सबसे बड़ा जो पुल बनी है, इसकी जो संरचना की है रोड की, ये उसी का फॉल्ट है।
जो पुल बनी है। हम्म। हम्म।
फिर दूसरी बात, इनके रोड पहले तो जब तक रोड ठीक थी तब तक काम चल गया पुल बनने के बाद, उसके बाद जगह जगह पर गड्ढे हो गए हैं, जगह जगह पर लोग वहाँ रोड इतना ज़्यादा काट दिए हैं कि उसकी वजह से कुछ समस्याएं हैं, कुछ तो जनता भी रोड जो काट दी उसकी वजह से समस्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर इसके बाद ये रिपेयर का काम इनको करना चाहिए, रिपेयर का काम नहीं कर पाए। इनके द्वारा बोला जाता है कि जब हम लोग आवाज़ उठाते हैं कि ये रोड बनना चाहिए, ये बोलते हैं इसका टेंडर हो गया है, इसका टेंडर हो गया है। फिर जब कुछ दिन बाद आवाज़ उठाएंगे फिर बोलेंगे इसका टेंडर हो गया, बस कार्य शुरू होने वाला है। इसका कम से कम छः साल से टेंडर हो रहा है, इसमें अभी तक कार्य नहीं चालू हुआ। जनता को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। आम जनमानस को इसके कारण इतनी समस्याएं हैं कि उनसे आप जाके खुद मिलिए, आम जनमानस से वो बताएंगे कि उनको क्या-क्या समस्याएं हो रही हैं।
अभी
आए दिन ऑटो पलट रहे हैं भरे हुए, लोगों को तकलीफ हो रही है, लोगों को समस्याएं हो रही हैं, पर उससे यहाँ के जनप्रतिनिधि को, यहाँ के सक्षम अधिकारी को कोई मतलब नहीं है। वो अपना आएंगे चले जाएंगे, बस जब बात करेंगे तो कहेंगे विकास हमारी रोडें अमेरिका की रोडों से अच्छी है, यहाँ की रोडों से अच्छी है, वहाँ की रोडों से अच्छी है। ये सब समस्याएं हैं। इनकी सरकारी योजनाओं की बात की जाए तो आप लोग को मालूम होगा, मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा एक योजना लाई गई, संबल योजना।
अच्छा।
संबल योजना के अंतर्गत अनुग्रह सहायता राशि, किसी व्यक्ति की यदि वो संबल का हितग्राही है और उसका यदि संबल बना हुआ है तो उसको अनुग्रह सहायता राशि मिलती है दो लाख रुपए।
हम्म। अच्छा।
मैं अपने ग्राम पंचायत की बात करता हूं कि तीन चार लोग की मृत्यु हो चुकी है, काफ़ी गरीब है। संबल उसी का बनता है जो असहाय होता है, बहुत गरीब होता है, उसका संबल बनता है।
हम्म। अच्छा।
एक लेडीज के पति हमारे यहाँ मृत्यु हो गई है अभी दो तीन साल पहले, दो तीन साल पहले नहीं सॉरी, छः सात महीने पहले, और उसका संबल का बना हुआ था कार्ड, वो सात महीने से भटक रही है, दर दर की ठोकरें खा रही हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
उसके ससुर की अभी मृत्यु हो गई, और उसका पति खत्म हो गया, पति के खत्म ससुर का तो नहीं बना था, वो साठ साल से जो अबव रहते हैं उनका संबल नहीं बनता है।
अच्छा। हम्म। हम्म। नहीं बन। हाँ।
उसके पति का संबल बना हुआ था, उसको मिलना चाहिए, पर वो सात महीने से इंतज़ार में है कि यदि मुझे संबल का पैसा मिल जाए तो मैं अपना कुछ कार्य करूं, आगे कुछ कार्य करूं।
हम्म। हम्म।
वो कार्य नहीं कर पा रही है, बल्कि बल्कि उसी आस में, वह संबल के आस में लोगों से कर्जा ले ली कार्य करने के लिए।
उसकी आर्थिक स्थिति कैसी है?
आर्थिक स्थिति भैया इतनी खराब है कि अब क्या बता दें आपको।
तो फिर अ, हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री अपने आप को मामा बोलते हैं बहनों के लिए।
मामा बोलते हैं वो केवल लोगों को झूठी आश्वासन, झूठी घोषणाएं करके जनता के साथ छलावा करते हैं, बस हो गया। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण और देना चाहता हूँ।
हम्म।
ये राजापुर मार्ग से लेके बघेड़ी तक के मार्ग का भी निर्माण हुआ।
हम्म।
ये निर्माण किए इतनी थर्ड क्वालिटी, आप जाके यहाँ पे स्थित देखिए, देखा है कितनी खराब रोड बनी हुई है।
हमने देखा है। बहुत खराब रोड।
इनके पास पटरी नहीं बनाया गया इनके द्वारा, आधा अधूरा निर्माण कार्य किया गया।
हम्म हम्म।
जब आवाज़ उठाते हो एसडीएम से बात करो, किसी से भी बात करो, एक सौ इक्यासी आप करिए, सीएम हेल्पलाइन करिए, कोई सुनने वाला नहीं है।
हम्म हम्म।
या तो ये इतना बेशर्म है कि उनको कुछ भी बोलते रहिए, ये सुनेंगे ही नहीं, ये समझेंगे इनको जनता से कोई मतलब है, जनता की समस्याओं से इनसे कोई मतलब नहीं है, इनसे केवल वोट से मतलब है।
तो कांग्रेस और बीजेपी में फिर क्या अंतर है? कांग्रेस और बीजेपी में अंतर क्या है फिर?
देखिए, कांग्रेस और बीजेपी में अंतर इतना है कि वो डायरेक्ट छलावा करते थे कांग्रेस वाले, डायरेक्ट जनता को छलावा करते थे, ये इनडायरेक्ट करते हैं।
अच्छा। अच्छा।
ये झूठा आश्वासन दे के करते थे। कांग्रेस ये है कि ज़्यादा झूठा आश्वासन, ज़्यादा झूठे वादे नहीं करती थी। ये कहते हैं चौबीस घंटे बिजली देंगे, कहते हैं, मैं तो कहता हूँ कि अठारह घंटे भी बिजली राजापुर में नहीं रहती, चौबीस घंटे तो छोड़िए, सोलह घंटे बिजली नहीं रहती राजापुर में, ये स्थिति है।
हम्म हम्म।
ये कम से कम बिजली आती है हर आधे घंटे में, एक घंटे में। आप यहाँ पे दो घंटे बैठ के देख लीजिए, आपको तीन बार यदि लाइट गोल नहीं होगी दस दस मिनट के लिए तो आप बताइए।